Hello friends, DNS classes में आपका स्वागत है। मैं दीपक आनंद आज आप लोग को प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन, general science का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन जो Ntpc/group d और डिफरेंट डिफरेंट आरआरबी में पूछा गया है, डिफरेंट डिफरेंट आरआरबी में पूछा गया है, मैं उसका आज क्वेश्चन करवाने वाला हूँ आपको। ठीक है, ये फिजिक्स का क्वेश्चन रहेगा। ठीक है, चलिए आज का मैं पहला क्वेश्चन देख रहा हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन है आपका कि in a projectile motion a large angle with horizontal plane horizontal produces. देखिए आप लोग प्रोजेक्टाइल मोशन के बारे में पढ़े होंगे, जैसे प्रोजेक्टाइल मोशन किसी किसी भी एंगल पे, यदि किसी भी एंगल, जैसे हम लोग बॉल फेंकते हैं किसी एंगल थीटा फेंकते हैं, जो ट्रेजेक्ट्री जो बनता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, प्रोजेक्टाइल मोशन कहते हैं। ठीक है, ये ट्रेजेक्ट्री भी बन रहा है, जैसे हम लोग किसी एंगल थीटा फेंक रहे हैं इस बॉल को, तो ये जो ट्रेजेक्ट्री बन रहा है उसे हम क्या बोलते हैं, प्रोजेक्टाइल मोशन बोलते हैं। ठीक है, जैसे अब इसका ज़्यादा एंगल रहेगा तो ऐसे जाएगा, और ज़्यादा रहेगा तो ऐसे जाएगा। तो वही क्वेश्चन है कि the projectile motion a larger angles with the horizontal planes horizontal produces, क्या फ्लैट ट्रेजेक्ट्री या कर्व ट्रेजेक्ट्री, स्ट्रेट ट्रेजेक्ट्री और हाई ट्रेजेक्ट्री। इसमें देखिए जैसे हम लोग एंगल बढ़ाते जा रहे हैं तो क्या हो जा रहा है, ये हाई होते जा रहा है, पहले इतना था, फिर उसके बाद ये हुआ, उसके उसके बाद ये हुआ। ठीक है, तो इसका क्या हो रहा है, हाई ट्रेजेक्ट्री हो रहा है। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा डी। समझ गए फ्रेंड्स। और ये जो देखो आरआरबी भुवनेश्वर में टेक तीन छः दो हज़ार एक में पूछा गया था क्वेश्चन, ये आरआरबी का क्वेश्चन है। सब में आर आज जो क्वेश्चन करवाऊंगा सब आरआरबी किसी न किसी आरआरबी में आरआरबी में पूछा गया क्वेश्चन होगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है a ball is is thrown up which of the following does not changes. किसी तरह किसी बॉल को हम लोग क्या कर रहे हैं, फेंक रहे हैं, ऊपर फेंक रहे हैं, तो कह रहा है कि which of the following does not change, क्या नहीं चेंज होगा। ठीक है, ये आरआरबी भुवनेश्वर में पूछा गया है, सिंगल मेंटर या उन्नीस आठ दो हज़ार एक का क्वेश्चन है। ठीक है, ये आरआरबी में पूछा गया क्वेश्चन है। ठीक है फ्रेंड्स, तो कह रहा है कि किसी बॉल को हम लोग थ्रोन अप अप फेंकते हैं तो क्या करता है, फ्लोइंग क्या नहीं चेंज होगा, acceleration, speed, potential energy, distance. देखिए स्पीड डिस्टेंस इक्वल टू क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम होता है। ठीक है, तो यहाँ D by T equal to S, यहाँ से जब फेंकेंगे तो स्पीड चेंज हो रहा है, तो ये डिस्टेंस डिस्टेंस चेंज हो रहा है तो स्पीड भी चेंज होना चाहिए। यहाँ क्या होगा इसका, ये ये कुछ ये नहीं होगा। ठीक है, उसके बाद देखिए potential energy, potential energy equal to क्या होता है, एम जी एच होता है। जब हाइट ये चेंज हो रहा है तो ये भी चेंज होगा, ये भी आंसर नहीं होगा। डिस्टेंस, डिस्टेंस क्या है, किसी बॉल को हम लोग ऊपर फेंक रहे हैं तो उसका डिस्टेंस तो चेंज हो ही रहा है, तो ये भी कैंसिल। देखिए इसका आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, एक्सेलरेशन, इसका आंसर हो जाएगा आपका ए हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, इसका आंसर क्या हो गया, ए हो गया। ठीक है, आप लोग समझ गए। ऑप्शन एलिमिनेशन मेथड जो है ना वो बहुत बेस्ट मेथड है, इसे हम लोग आसानी से एलिमिनेट कर दिए, क्या क्या नहीं चेंज होता, जो बचा वो उसका आंसर हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि which of the following is scalar quantity. ठीक है, स्केलर क्वांटिटी कौन सा है? आप लोग जानते हैं कि स्केलर, एक स्केलर क्वांटिटी होता है, एक वेक्टर क्वांटिटी होता है। ठीक है, वेक्टर में मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होता है। इसमें क्या होता है, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होता है। इसमें खाली सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, इसमें क्या होता है, सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है। ठीक है, समझ गए। तो इसमें देखो which of the following the scalar quantity, force, force में क्या डायरेक्शन में, फोर्स को हम किसी, किसी डायरेक्शन में लगाएँगे ना, जैसे कितना दस, दस न्यूटन का फोर्स लगा रहे हैं हम इस डायरेक्शन में। ठीक है, तो इसमें ये वेक्टर क्वांटिटी हो गया। वेलोसिटी, वेलोसिटी किसी एक डायरेक्शन में होगा, ठीक है, किसी एक डायरेक्शन में होगा, जैसे इस डायरेक्शन में वेलोसिटी दे रहे हैं। एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन का एक्सेलरेशन का क्या होता है, rate of change of velocity, V final minus V, V initial, V final minus V initial by में टी। इसका क्या होता है, एक सेकेंड, टी, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक्सेलरेशन बोलते हैं। ये क्या हो जाता है आपका, एक्सेलरेशन हो जाता है। ठीक है, तो ये भी क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है। ठीक है, तो इसमें क्या है कि स्केलर क्वांटिटी कौन सा है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ये स्पीड। स्पीड क्या है, स्केलर क्वांटिटी है। इसमें ओनली मैग्नीट्यूड होता है, इसमें डायरेक्शन, डायरेक्शन नहीं होता है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, a particles moves along a circular path. कोई पार्टिकल्स मूव कर रहा है सर्कुलर पाथ पर, पाथ पे, तो कह रहा है which constant speed, with constant speed, किसी कांस्टेंट स्पीड से वो क्या कर रहा है, एक सर्कुलर उसमें मोशन कर रहा है। ठीक है, what is the nature of the acceleration, acceleration का क्या नेचर होगा ये बताना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए इसका पहला, पहला ऑप्शन क्या है, पहला ऑप्शन है कि इट्स इज जीरो, जीरो होगा, it is uniform, its direction changes, its magnitude changes. ठीक है, इसका हम लोग आंसर देखेंगे, जब कोई भी सर्कुलर, सर्कुलर ट्रैक पे ये कांस्टेंट, उसका क्या है, कांस्टेंट स्पीड से मूव कर रहा है। देखिए यहाँ से यहाँ मान लीजिए यहाँ मूव कर रहा है, यहाँ वेलोसिटी, यहाँ वेलोसिटी ऐसे हो गया। ठीक है, यहाँ से आपका तो सर्कुलर पाथ में चेंज करता है, ऐसे ऐसे वो रोटेट करेगा। ठीक है, किसी सर्कुलर ट्रैक पे। ठीक है, इसका हम लोग देखते हैं कि इसका इट्स जीरो एक्सेलरेशन इसमें जीरो तो नहीं होगा। ठीक है, यहाँ कुछ और वेलोसिटी होगा, जब टर्न होगा तो इधर कुछ और होगा। It is uniform, its direction changes, its magnitude changes. ठीक है, इसका देखिए इसका क्या होगा, जो एक्सेलरेशन होगा उसका क्या डायरेक्शन चेंज हो रहा है, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से। ठीक है, rate of change of acceleration क्या, क्या होता है formula, V initial V initial minus V final, V final sorry एक सेकेंड, एक्सेलरेशन इक्वल टू क्या होता है, V final minus V initial by में टी होता है, आप लोग जानते हैं। ठीक है friends, V final minus V initial by में बाय में टी होता है। तो ये क्या होगा, its direction changes, its magnitude changes, इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, इसका ऑप्शन इस डायरेक्शन चेंजेस, इसका आंसर सी हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए, ये, ये क्वेश्चन जो था ये आरआरबी सीनियर सेक्शन इंजीनियर में पूछा गया है। ये येलो पेपर जो हुआ था जो इक्कीस चार इक्कीस बारह दो हज़ार चौदह को ये आया हुआ है। आरआरबी बहुत सारा क्वेश्चन रिपीट करता है, आप लोग बस इसको ध्यान से पढ़िए, देखिए बहुत ही आसान आसान है ये। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं ये question. In a graph displacement versus time shows in the shows below which is correct. ठीक है, ये आपको ग्राफ दिया हुआ है डिस्प्लेसमेंट और टाइम के बीच में। ठीक है, डिस्प्लेसमेंट और टाइम के बीच में दिया हुआ ये ग्राफ है। ठीक है, इसमें कह रहा है कि कह रहा है कि the body is at rest, body rest में है पहला ऑप्शन है। दूसरा the body has some initial speed, body में कुछ इनिशियल स्पीड है। कह रहा है the body moves with constant speed और कह रहा है the body moves with constant velocity. देखिए डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, जैसे हम लोग कोई भी यहाँ से हमको यहाँ जाना है, ठीक है, तो हम यहाँ से यहाँ जाना था, हम ऐसे भी जा सकते थे, ऐसे भी जा सकते थे, यहाँ से जाना हो तो हम ऐसे भी जा सकते थे, ठीक है, और इधर से भी हम लोग जा सकते थे, इधर से घूम के भी जा सकते थे, ठीक है। तो हम लोग को क्या करना है, जो डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, जो स्मॉल शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है इनिशियल और फाइनल पोजीशन के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। जैसे हम लोग पॉइंट ए से बी पे जा रहे थे तो इसमें शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हम लोग इसको कवर कर सकते थे, और ये जो लॉन्गेस्ट डिस्टेंस इसको हम लोग ये डिस्टेंस हो गया, ये डिस्प्लेसमेंट हो गया। डिस्टेंस हम इधर से भी जा सकते हैं, इधर से भी, इधर से भी। और डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है इनिशियल और फाइनल पोजीशन के बीच में, ठीक है। कह रहा है कि डिस्प्लेसमेंट और टाइम ग्राफ है, डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ है, तो हम लोग क्या मिल जाएगा, वेलोसिटी मिल जाएगा, वेलोसिटी मिल जाएगा। डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ में क्या मिलता है, वेलोसिटी मिल जाता है। इसमें देखो ये कांस्टेंट डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है, ये कांस्टेंट इसका डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, ठीक है, टाइम चेंजेस हो रहा है, ठीक है। तो क्या body moves with a constant velocity, ये बॉडी क्या moves with a constant velocity, इसका आंसर डी हो गया, ठीक है फ्रेंड्स, समझ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
कि the rate of change of displacement is called, आप लोग जानते हैं rate of change of displacement क्या होता है, rate of change of displacement क्या होता है, ये, ये होता है आपका वेलोसिटी। अभी ऊपर ही देखे था कि rate of change of displacement क्या होता है, इसका आंसर क्या हो जाएगा, वेलोसिटी हो जाएगा, ठीक है। देखिए आरआरबी एएलपी का जो अभी एग्जाम हुआ था उनतीस आठ दो हज़ार अठारह शिफ्ट टू का ये क्वेश्चन है, ठीक है फ्रेंड्स। ये सब जो आज मैं क्वेश्चन जो लिया हूँ सब आर किसी न किसी आरआरबी में पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन था, ये कितना सिंपल क्वेश्चन था कि displacement, rate of change of displacement क्या होता है, वेलोसिटी होता है, ये किसी की सभी को पता होगा, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है an object starting from rest moving with constant acceleration of चार metre per second after eight second its speed is, ठीक है। तो हम लोग को क्या दिया हुआ पहले, पहले हम लोग को क्या दिया हुआ कि रेस्ट, कोई भी ऑब्जेक्ट जब रेस्ट से स्टार्ट उसका इनिशियल वेलोसिटी यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। और एक्सीलरेशन दिया हुआ हम लोग को कितना, चार मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है, चार मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, टाइम दिया है एट सेकेंड, एट सेकेंड, ठीक है। हम लोग जानते हैं कि इक्वेशन ऑफ मोशन से v इक्वल टू एक u प्लस ए टी होता है, v equal to U square plus two A S होता है, एगो एस इक्वल टू जो डिस्टेंस होता है S equal to U T plus half A T square होता है, ठीक है। इसमें हम लोग कौन सा यूज करेंगे, इसमें देखिए हम लोग को एक्सेलरेशन दिया हुआ, टाइम दिया, तो पहला इक्वेशन से हम लोग का ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। पहला इक्वेशन से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो हम लोग रख देंगे भी, भी निकालना है तो यू का वैल्यू क्या है, यू इनिशियल यू जीरो हो गया, उसके बाद क्या हो गया ए, ए क्या दिया चार मीटर पर सेकेंड दिया हुआ, और आपका टाइम, टाइम आठ सेकेंड में दिया हुआ, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आठ चौके बत्तीस, thirty two metre per second इसका आंसर आ गया, ठीक है। कितना आसान आसान क्वेश्चन आता है। इसका आंसर क्या हो गया आपका, ये सी इसका आंसर हो गया, ठीक है friends, thirty two metre per second. समझ गए कितना आसान क्वेश्चन आता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि the SI unit of weight is, SI unit, SI unit weight का क्या होता है, वेट इक्वल टू आप लोग जानते हैं ये क्या होता है, एम जी के बराबर होता है, इसी को हम लोग फोर्स बोलते हैं, ठीक है। इसका यूनिट देख लीजिए, फोर्स का यूनिट न्यूटन होता है। न्यूटन किसको बोलते हैं, ये, ये केजी में हो जाएगा मास और acceleration metre per second square में हो जाएगा। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, न्यूटन बोलते हैं। तो जो जैसे तो कह रहा है कि SI unit of weight is, SI unit KG ये नहीं होगा, न्यूटन ये होगा, ठीक है, ग्राम भी नहीं होगा और डाइन भी नहीं होगा, ठीक है। एसआई यूनिट फोर्स का ये डाइन है, बट एसआई यूनिट पूछा, एसआई यूनिट हम लोग क्या बोलते हैं उसको, न्यूटन बोलते हैं। सीजीएस यूनिट में डाइन होता है, ये सी डाइन जो होता है ये, ये कि सी सीजीएस यूनिट में होता है, ठीक है फ्रेंड्स, समझ गए। चलिए कितना आसान क्वेश्चन, ये आरआरबी एलपी में पूछा गया क्वेश्चन है सत्रह आठ दो हज़ार अठारह शिफ्ट टू में, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए कितना आसान आसान क्वेश्चन आता है, बस आप लोग को सिर्फ प्रैक्टिस करते जाना है। मैं उसके लिए हूँ, आपको प्रैक्टिस करवा दूंगा पूरा, जितना भी क्वेश्चन आया हुआ है प्रीवियस ईयर में सब आपको मैं करवा दूंगा सब क्वेश्चन, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि वन नैनोमीटर इज, एक नैनोमीटर में क्या होता है। देखिए कितना आसान क्वेश्चन है, आप लोग जानते हैं कि वन नैनोमीटर इक्वल टू क्या होता है, ten to the power minus nine metre, ये आप लोग जानते होंगे, ten to the minus nine metre. और एक माइक्रोमीटर में क्या होता है, एक माइक्रोमीटर में क्या होता है, टेन टू पावर, एक माइक्रोमीटर में होता है ten to the power minus six, ten to the power minus six metre होता है, ठीक है फ्रेंड्स, ये हो गया। तो और एक पिको, पिको भी जानते हैं, पिकोमीटर, उसमें होता है ten to the power minus twelve, उसमें क्या होता है ten to the power minus twelve, twelve metre होता है, ठीक है। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा आपका, इस क्वेश्चन का आंसर हो गया आपका ये ten to the power minus eleven, ये नहीं होगा, ten to power minus thirty ये भी नहीं होगा, ten to power minus ten ये भी नहीं होता, इसका आंसर ये हो गया ten to power minus nine. ये देखो ए एल पी टेक ये, ये कहाँ पूछा गया है, ये सत्रह आठ अठारह को शिफ्ट थ्री में पूछा गया है, ठीक है, R R B A L P, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि if a initial velocity of a car is five metre per second, initial velocity यानी कि हम लोग को यू दिया हुआ, पहले हम लोग की इस टाइप का क्वेश्चन आएगा तो पहले जो डाटा दिया हुआ उसको हम लिखते जाएंगे। यू दिया हुआ कितना आपका फाइव मीटर पर सेकेंड, ठीक है। उसके बाद there and the final velocity, final velocity को भी मानते हैं ना हम लोग, भी आपका कितना दिया हुआ दस मीटर पर सेकेंड, ठीक है। कह रहा है कि देन द एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन क्या होता है, एक्सेलरेशन का आप लोग जानते हैं, एक्सेलरेशन इक्वल टू क्या होता है, एक्सेलरेशन का आपको जानता है फॉर्मूला कि एक्सेलरेशन इक्वल टू होता है V in, V final minus V initial by में टी, आप लोग ये जानते हैं, ठीक है।
और टाइम भी तो दिया हुआ था, सॉरी टाइम भी दिया है पाँच सेकेंड, ठीक है। तो हम लोग यहाँ से यहाँ दस रख देंगे, यहाँ पाँच, टाइम कितना दिया है फाइव, ठीक है, फाइव डिवाइडेड बाय फाइव ये कितना आ गया वन, वन। एसिलेशन का यूनिट क्या होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये वन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा डी हो गया आपका, वन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ये इसका आंसर हो गया, ठीक है फ्रेंड। समझ गए कितना आसान क्वेश्चन आता है, खाली आप फार्मूला पुटिंग क्वेश्चन है। देखिए जैसे एसिलेशन का हम लोग को ये फॉर्मूला याद रहा था तो ये तो आसानी से सिर्फ डाटा हमको पुट करना था, वो आंसर निकल गया, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन कहाँ पूछा गया था, ये question R R B A L P take में पूछा गया था शिफ्ट थ्री में, ठीक है, वहीं से ये क्वेश्चन लिया गया है, ठीक है। सब प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है जो किसी न किसी आरआरबी में पूछा गया है, वही क्वेश्चन मैं आपको करवा रहा हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये क्वेश्चन है आपका rate of change of velocity. देखिए rate of change of velocity क्या होता है, तो rate of change of velocity पहला है मोमेंटम, दूसरा है एक्सेलरेशन, तीसरा है स्पीड और फोर्स, ठीक है। Rate of change of velocity क्या होता है, रेट अभी जानते हैं, V final minus V initial by में T. Rate of change of velocity क्या कहलाता है, ये एक्सेलरेशन कहलाता है, ठीक है, ये एक्सेलरेशन कहलाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए किसमें आरआरबी एएलपी में ये पूछा गया क्वेश्चन है, सत्रह आठ अठारह में जो हुआ था एग्जाम उसी में पूछा गया क्वेश्चन है, थर्ड शिफ्ट का क्वेश्चन है, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following changes when a body perform uniform circular motion. कह रहा है विच ऑफ द फॉलोइंग, क्या body perform uniform circular motion में कोई बॉडी घूम रहा है, क्या चेंज होगा, ठीक है। इसके एक रिवर्स क्वेश्चन हम अभी ऊपर में हम लोग किए थे, जिसमें क्या कह रहा था, कांस्टेंट कांस्टेंट साइड स्पीड से घूम रहा था तो क्या नहीं चेंज होगा, उसी को हम लोग उसमें वो रिवर्स करके क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। इसमें पहला दिया है मास, मोमेंटम, स्पीड और डायरेक्शन, ठीक है। जब भी बॉडी सर्कुलर मोशन में घूम रहा है तो क्या होगा, सर्कुलर मोशन में घूमेगा तो इसका यहाँ वेलोसिटी इधर हो जाएगा, यहाँ से इधर हो जाएगा, यहाँ इधर हो जाएगा और ये इधर हो जाएगा, ठीक है। ये ऐसे ऐसे, तो इसमें क्या होगा कि इसका डायरेक्शन दिशा, डायरेक्शन क्या, पहले इस डायरेक्शन में था, फिर इस डायरेक्शन में हो गया, फिर इस डायरेक्शन में हो गया, फिर इस डायरेक्शन में, इसमें क्या होगा, डायरेक्शन चेंज होगा। जो ए एल पी ये किसमें पूछा गया, ये देखिए कहाँ पूछा गया था, R R B A L P में पूछा गया है क्वेश्चन है, ठीक है फ्रेंड्स। कितना आसान क्वेश्चन था कि जब हम लोग सर्कुलर, क्या चेंज होगा जब एक बॉडी सर्कुलर मोशन में रोटेट करेगा तो, ठीक है फ्रेंड्स। इसका आंसर आप लोग निकाल लीजिए, डायरेक्शन जो है वो चेंज होते रहेगा, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the characteristic of dash is used in the braking pads of a car. ठीक है, कौन सा कैरेक्टरिस्टिक यूज है? जिस पहला है zero effect of friction, weight impulse force, tension effect, negative effect of friction, positive effect of friction. ठीक है, इसका आंसर क्या हो जाएगा कि जैसे आप लोग जानते हैं कि जैसे कोई भी जैसे व्हील जो रहता है उस पर एक ब्रेक पैड लगा रहा होता है। इसमें क्या था कि इसमें जो ये किसके चलते रुकता है, ये दोनों ये पैड और इसके जो टायर जो होता है उसके बीच में जो क्या होता है फ्रिक्शन, फ्रिक्शन जब हम इसको पुश करते हैं तो ये फोर्स लगाता है, इस दोनों के बीच में फ्रिक्शन होता है तो क्या होता है जो उसका रो, रोटेट जो करता है व्हील वो उसका रोटेशन कम होते जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यही कह रहा है कौन सा करेक्टरिस्टिक्स, पहला तो जीरो इफेक्ट ऑफ फ्रिक्शन ये नहीं होगा, वेट इंपल्स फोर्स टेंशन ये भी नहीं होगा, निगेटिव इफेक्ट ऑफ फ्रिक्शन ये भी निगेटिव इफेक्ट नहीं है। निगेटिव इफेक्ट में लॉसेस होता है, जिससे हम लोग को लॉस होता है, कोई व्हील रोटेट कर रहा है मशीन पार्ट्स तो उसमें कुछ लॉसेस होता है, वो भी नहीं है। पॉजिटिव इफेक्ट ऑफ फ्रिक्शन, इसमें हम लोग क्या देखते हैं, पॉजिटिव इफेक्ट मिल रहा है ना हमको, इसे हम लोग क्या पॉजिटिव ले रहे हैं, पॉजिटिव इफेक्ट ले रहे हैं, ये पॉजिटिव इफेक्ट ले रहे हैं। जैसे हम लोग पेन से लिखते हैं, पेंसिल से लिखते हैं तो किसके द्वारा चलता है, वो भी फ्रिक्शन के चलते है, उसको उसमें क्या हो जाएगा पॉजिटिव इफेक्ट आ रहा है। ठीक है, उसी तरह जैसे ये ब्रेक जो पैड, पैड है वो लगाता है वो कार का जो व्हील है उस पर, तो क्या होगा वो ये पॉजिटिव इफेक्ट है, पॉजिटिव इफेक्ट ऑफ फ्रिक्शन है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखिए, the first equation of motion gives the relation between. आप लोग जानते हैं फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन अभी ऊपर बताया था, v इक्वल टू क्या था, v equal to u plus A T था। Second is s equal to, s equal to U T, s equal to क्या था, s equal to U T plus half A T square. आप पढ़े होंगे कि सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन है s equal to U T plus U T plus half A T square, half A T square. ठीक है, तीसरा इक्वेशन ऑफ मोशन है v square equal to U square plus two A और एस। ठीक है, ये होता है। तो हम लोग क्या रखते हैं equation motion gives a relation between. तो पहला इक्वेशन ऑफ मोशन ये है, तो कह रहा है पहला पोजीशन एंड टाइम ये नहीं होगा, पोजीशन एंड वेलोसिटी ये नहीं होगा, वेलोसिटी और टाइम जो पहला इक्वेशन ऑफ मोशन है इसका आंसर सी हो जाएगा। वेलोसिटी और टाइम के बीच में ये देता है, किसके बीच में रिलेशन बताता है, ये बताता है वेलोसिटी और टाइम के बीच में, किसके बीच में, वेलोसिटी और टाइम के बीच में ये रिलेशन बताता है। ठीक है फ्रेंड्स, इसका आंसर हो गया सी हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कि the equation, the second equation of motion gives the relation between. अभी हमने सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन लिखा था S equal to U T plus S equal to S equal to U T plus half A T square, ठीक है। ये है आपका सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन, ठीक है। इसमें देखिए कह रहा है कि वेलोसिटी एंड टाइम के बीच में बताता है, position and velocity, position and velocity और, और वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये किस किस के पोजीशन एंड टाइम के बीच में बताता है, एस, एस डिस्टेंस हो गया आपका, और टाइम के बीच में बताता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर बी हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड, समझ गए। ये इसी इक्वेशन से लिया हुआ सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन है। ये क्वेश्चन देखो R R B A L P में पूछा गया क्वेश्चन है ये, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि the negative acceleration is the is in the opposite direction of, negative acceleration जो होता है इन द अपोजिट डायरेक्शन, किसके अपोजिट होगा, जैसे देखो जैसे एक वेलोसिटी हो गया, मोमेंटम हो गया, फोर्स हो गया, डिस्टेंस, ये चार ऑप्शन दिया, वेलोसिटी, मोमेंटम, फोर्स और डिस्टेंस, ठीक है। आप लोग जानते हैं कि जैसे निगेटिव एक्सेलरेशन कब, कब होगा, एक्सेलरेशन वेलोसिटी से रिलेटेड है। देखिए जब हम लोग इधर क्या करेंगे, इधर एक्सेलरेशन होगा और इधर वेलोसिटी भी होगा, तो ये क्या है, पॉजिटिव, पॉजिटिव एक्सेलरेशन है, ठीक है। हम लोग का एक्सेलरेशन इधर हो रहा है, वेलोसिटी इधर हो रहा है, तो वेलोसिटी का डायरेक्शन जब एक्सेलरेशन के अपोजिट हो जाए तो उस टाइम पे क्या होगा, निगेटिव एक्सेलरेशन होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये, ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स, समझ गए। ठीक है फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही आज का क्वेश्चन, आज का क्वेश्चन था, और नेक्स्ट लेक्चर में और भी क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। यदि फ्रेंड्स इस, इस लेक्चर का आप पीडीएफ लेना चाहते हो तो इस पे आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। ये टेलीग्राम का telegram channel, channel है, ठीक है, DNS classes के नाम से बना हुआ है। आप लोग यहाँ जाके लिंक, ये इस लिंक पे जाके आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। इसका पूरा पीडीएफ, पीडीएफ आपको मिल जाएगा वहाँ पे। और कोई भी कमेंट सजेशन हो, कमेंट या सजेशन देना चाहते हो हम लोग को सजेशन, वो भी आप दे सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। और आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आपको क्या करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, ठीक है, और सब्सक्राइब करना है, और सब्सक्राइब करना है इस चैनल को, ठीक है फ्रेंड्स। और आज के लिए बस इतना ही, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट लेक्चर में फिर से मिलेंगे। Thank you.